धन तेरस पर हनुमान जयनती का शुब सयोग मिलेगा ला धन तेरस पांच नवंबर सुमवार को मनाई जाएगी और इस बार की धन तेरस पर कई अच्छे सयोग बन रहे हैं। होगा और बरकत देने वाला होगा। वही शाम के वक्त लक्षमी नारायन की पूजा होगी। जिसके बाद अनाज, वस्त्र और रोशदी दान करेंगे। शाम को मुख्य द्वार पर यमराज के लिए एक बड़ा दीपक जलाएंगे। जिससे अकाल मृत्यू का भयक खत्म हो जाएगा। वही दोपहर के वक्त वर्तन, आभूशन, धनिया, गनेश लक्षमी जी, चांदी का सिका खरीदें। दोपहर बारागर दशमलब 0000 से 1.30 बजे, शाम 4.30 बजे से शाम 7.30 तक रात को हनुमान जैन्ती होगी। हनुमान जी धनी बना देंगे। पवित्र कारतिक मास का सुमवार हैं कार्तिक कृष्ण त्रयोद्शी हैं हनुमान जैन्ती मनाएंगे कार्तिक चतुरद्शी को ही आधी रात को हनुमान जी का जन्म हुआ था सुमवार को त्रयोद्शी तिति रात 11.4-7 वजे खत्म होगा वही आधाई रात के बाद कार्तिक चतुर दिशी का पवित्र दिवस है अनुमान जी का जन्म साल भर में दो थितियों में मनाया जाता है पहला चैत्र मा की पूर्णिमा को तो दूसरी थिति कार्तिक माह के क्रश्नफक्ष की चतुर दिशी को मनाया जाता है वही एक थितिको जन्मदिवस के रूप में तो वही दूसरी को विजभ भिनंदन महोत्सव के रूप में मनाया जाता है यह शुब मुहूर्थ हैं, शुरू कर सकते हैं कोई भी नया कारे गंगा या कोई भी पवित्रम नदी में सनान कर सकते हैं सुमवार और मंगलवार को बहुत बड़ा शुब मुहूर्थ माना जाता है आप वकील, जज, डॉक्टर, इंजिनियर या फिर आये एस बन्दना चाहते हो कोई नई पढ़ाई या कॉमन पेटिशन शुरू कर सकते हैं व्यापार के लिए क्रार्ज के लिए कोशिश कर सकते हैं धन्तेरस पर यह उपाय कर लें किसी पवित्रम नदी तालाब या गंगा जल डाल कर सनान करें जल देवता याने वरोण की पूजा करें पूजा करके शिवजी और हनुमान जी की साथ साथ पूजा करें शिवजी को तुलसी के पत्ते की माला चाढ़ाएं वही शाम को दीबदान करना होता है मुख्य द्वार पर एक तिल के तेल का चार मुख्य दीपक जलाएं पास ही थाली में यमराज के लिए सफेज बरफी, तिल की रेवडी या तिल, मुर्मुरे के लड्डू, एक केला और एक गिलास जल रख दें धन तेरस पर दीब जलाने का मुहूर्त शाम 6.30 से 7.30 बजे तक है